Hello friends, welcome back to my channel. आज हम कर रहे हैं क्लास टू का इंग्लिश का chapter number two Brave Babli. Okay, इसका ही सेकंड पार्ट है। यहाँ तक का मैं आपके साथ में डिस्कस कर चुकी हूँ। आपने यहाँ तक का पढ़ लिया होगा, अच्छे से समझ लिया होगा, जितने भी वर्ड मीनिंग है उनको भी याद कर लिया होगा। अब आगे शुरू करते हैं। The cart was standing on a sandy slope. The cart, cart क्या, जो चार पहिए वाली गाड़ी होती है जिसपे सब्जियाँ लेकर के आते हैं ना सब्जी वाले अंकल, वो वॉज स्टैंडिंग, वो खड़ी थी on a sandy, sandy means रेत वाले स्लोप पर, रेत वाले ढलान पर, जहाँ पर रेत था उसके पास में वो खड़ी हुई थी, उसके ऊपर वो खड़ी हुई थी, जो कि थोड़ा ऐसे मुड़ा हुआ था, ढलान वाली जगह पे था। ठीक है, जैसे हम इस पिक्चर में देख सकते हैं ना, ये है रेत और ये इसके ऊपर कार्ट जो है खड़ी हुई है, इसलिए रेत के ऊपर खड़ी हुई है, ये नीचे की तरफ ढलान इसका आ रहा है। ठीक है, उसके बाद में क्या होता है, the jumping and dancing on the children on the cart rocked it dangerously. The jumping, कूदना और नाचना ऑफ द चिल्ड्रन, बच्चों का कूदना और नाचना जो है ऑन द कार्ट, उस गाड़ी के ऊपर रॉक्ड इट डेंजरसली, यानी कि उसको कैसा बना रहा था, उसको हिला रहा था, उसको रॉक कर रहा था, इधर से उधर उसको हिला रहा था, फोर्स कर रहा था डेंजरसली, यानी कि खतरनाक तरीके से उसको। जब आप गाड़ी के ऊपर कोई भी, जैसे इस तरीके की अगर गाड़ी होगी, आप उसके ऊपर कूदोगे तो क्या होगा, वो हिलती जाएगी और उससे आप गिर भी सकते हैं। तो उससे क्या होता, वो डेंजरसली उसको रॉक कर रहा था, उसको हिला रहा था। सडनली, अचानक, डेंजरसली की स्पेलिंग भी आप याद कीजिएगा क्योंकि थोड़ी सी बड़ी है, और रॉक की भी। ठीक है, सडनली मतलब अचानक, the wheel of the cart, जो पहिए थे, व्हील में पहिए, ठीक है, इससे पहले हम पढ़ चुके हैं, ऑफ the cart, जो जो गाड़ी थी उसके पहिए जो थे, स्लिप्ड, स्लिप्ड मीन्स फिसलना, ठीक है, स्लिप मीन्स क्या होता है, फिसलना, उसके जो वो पहिए थे वो फिसल गए, यानी कि उस जगह से वो हट गए और वो आगे को बढ़ने लगे नीचे की तरफ, क्योंकि स्लोप था। The cart with the six children still on a started rolling down the slope. और जो कार्ट थी, वो जो गाड़ी थी, उन छह बच्चों के साथ जो कि उसके ऊपर खेल रहे थे, स्टिल ऑन इन स्टार्टिंग, और वो उसने धीरे धीरे रोल करना शुरू कर दिया। रोलिंग मीन्स क्या होता है पता है ना आपको, किसी भी चीज़ का ऐसे घूम घूम करके, जैसे ये पेंसिल है ना, ऐसे ये गोल गोल घूम घूम घूमती जाएगी, तो रोल होती जा रही थी, डाउन नीचे की तरफ आती जा रही थी। द स्लोप, जो स्लोप था टुवर्ड्स द रिवर, जो रिवर के पास जो स्लोप था उससे वो नीचे की तरफ आती जा रही थी। The cart fell into the water with a loud thud. जो गाड़ी थी वो क्या होती है, वो बहुत ज़्यादा, थर्ड मीन्स क्या होता है आपको पता है, वो जो गाड़ी थी, जो गाड़ी थी फेल इनटू, वो जो नीचे की तरफ आ रही थी, तो जो वो बच्चों का वेट था, जो लोड उसके ऊपर था बच्चों का, तो उसकी वजह से जो गाड़ी थी वो पानी के अंदर आई, तो उससे क्या हुआ, उससे बहुत ज़्यादा आवाज़ हुई, ठीक है, उससे बहुत ज़्यादा आवाज़ हुई, ठीक है, ज़ोर की आवाज़ या तेज़ वाली आवाज़ आई। The children started screaming with fear, और जो वो बच्चे थे वो ज़ोर से स्टार्टेड उन्होंने शुरू कर दिया, स्क्रीमिंग मीन्स चिल्लाना, विद फियर डर से उन बच्चों ने चिल्लाना शुरू कर दिया, ठीक है। They did not know how to swim, they did not वो नहीं जानते थे, how to swim कि कैसे तैरना है। Babli heard their scream, Babli जो थी, जो कि वहीं बैठी हुई थी रिवर के पास में, हियर्ड मीन्स सुना, there scream उनकी चीख को उसने सुना, and raced to the spot, और वो कहाँ पे आ गई, वो आ गई उस जगह पर, जो जो जगह जहाँ पर वो बच्चे थे, स्पॉट मीन्स होता है उस जगह पर वो आ गई। Many grown up people quickly gathered on the bank of the river, बहुत सारे लोग जो है, गैदर्ड मतलब क्या होता है पता है आपको, इकट्ठे हो जाना, बहुत सारे लोग एक जगह पर जब इकट्ठे हो जाते हैं कहते हैं गैदर्ड, ओके। सो बहुत सारे लोग जल्दी से रिवर के पास में आकर के खड़े हो गए। But no one tries to save the drowning childrens, और किसी ने भी कोशिश नहीं करी, ट्राइड मीन्स होता है कोशिश नहीं की उन बच्चों को जो कि डूबने वाले थे उनको बचाने की, ठीक है। इस पिक्चर में आप देख रहे हैं ना, थोड़ा ध्यान से इसको देखिएगा। It was Babli who jumped into the river, और वो बबली थी जो कि पानी में कूदी, जम्प्ड मीन्स कूदना, and brought two children back safely to the bank, और उसने दो बच्चों को सेफली बाहर निकाल लिया। Then she jumped into the water, और वो फिर से पानी के अंदर गई अगेन दोबारा से, and save two more children, उसने फिर दो बच्चों को पानी से बचाया। As she got ready to jump into the river a third time, और जैसे ही वो तैयार हुई तीसरी बार पानी में कूदने के लिए, her mother came running to help her, उसकी मम्मी उसकी हेल्प करने के लिए वहाँ पर आ गई। Then they saved the two remaining children, और उसके बाद उन्होंने जो दो बच्चे रिमेनिंग मतलब बचे हुए जो दो बच्चे थे उनको सेव करा, उनको बचा लिया। The brave Babli, the brave little Babli had saved six children from death in the water, और उसने छह बच्चों को मरने से, पानी के अंदर मरने से बचाया।
Suddenly little Babli was a heroine. Suddenly means अचानक से लिटिल बबली छोटी बबली वाज अ हीरोइन वो एक नायिका बन गई, ठीक है। A newspaper reported wrote about her brave deed in the newspaper. और जो एक न्यूज़पेपर था उसने उसके बारे में जो भी उसने एक्शन लिए, जो भी उसने वो काम करा, किस तरीके से उन्होंने बच्चों को बचाया, डीड मतलब क्या होता है उस किस तरीके से उसने उन बच्चों को बचाया, उस न्यूज़पेपर में उन्होंने समाचार पत्र में लिखा। अमर उजाला जो कि आपने सुना ही होगा, अमर उजाला का नाम जो है ये न्यूज़पेपर है, इसमें इसको छापा, न्यूज़पेपर के अंदर लिखा। He asked Babli's father to send her name for the National Bravery Award. He asked, उन्होंने पूछा बबली के लिए कि बबली के फादर को कि उसका नाम आप नेशनल ब्रेवरी अवार्ड के लिए दे दीजिए। Babli won the national award और बबली ने नेशनल अवार्ड जीत लिया and many other awards too, और उसने और भी बहुत सारे अवार्ड्स जीते। Babli is still the same simple living smiling girl. Babli अभी भी स्टिल मतलब अभी भी जब भी कोई काम हो रहा होता है, ठीक है, चल ही रहा है, तो अब बबली अभी भी कैसी है, सिंपल स्माइलिंग गर्ल, वो वैसी ही साधारण सी हंसने वाली लड़की है। शी इज़ हैप्पी, वो बहुत खुश है, that she could do something for others, कि वो किसी के लिए कुछ कर सकी, वो बहुत खुश है कि वो किसी के लिए कुछ कर सकी। She is a shining example of courage. Courage means क्या होता है, आपको पता है कि हम कुछ कर सकते हैं, हमारे अंदर ये हिम्मत है। She is shining, shining example, वो सबके लिए एक एग्जाम्पल बन गई कि हम किसी के लिए कुछ कर सकते हैं, हमारे अंदर इतना करेज है, ठीक है। तो इन वर्ड्स को, इन सब सेंटेंसेस को आपको ध्यान से पढ़ना है, उसकी हिंदी पढ़नी है, और ये जो कुछ वर्ड्स हैं जिनको मैं अंडरलाइन कर देती हूँ, इनको भी आप ज़रूर से याद कर लीजिएगा। जैसे करेज हो गया, स्टिल हो गया, डीड, सडनली, रिमेनिंग, ठीक है, और आप याद कर सकते हैं। यस, ऊपर दो वर्ड्स और हैं, आप ये ट्राइड, गैदर्ड, गैदर्ड मीन्स बताया मैंने आपको, एक जगह इकट्ठा हो जाना, और थर्ड मीन्स तेज़ आवाज़ या चीखने वाली आवाज़, ठीक है, इस तरीके से। और स्पिल्ड मीन्स, स्लिप्ड मीन्स फिसलना, ठीक है। इन सब वर्ड्स को याद करना है, तभी आपको ये चैप्टर अच्छे से याद हो जाएगा। वीडियो कैसा लगा है कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। अगर अच्छा लगा है तो लाइक कर दीजिएगा, चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब कर लीजिएगा। Thank you, bye.